नमस्ते, yoglaxmi ki rasoi में आपका स्वागत है।
जैसे कि आप लोग जानते हैं janmashtami आने वाली है, तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसा नारियल पाक बनाना बताऊंगी जिसे आप किसी भी त्यौहार में मिनटों में झटपट बना सकते हैं और इसे बनाने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। आप भी मेरी इस रेसिपी से नारियल पाक ज़रूर बनाएं और लड्डू गोपाल को भोग लगाएं। तो चलिए नारियल पाक बनाना शुरू करते हैं। नारियल पाक बनाने के लिए मैंने एक नारियल को काट के अच्छे से धो लिया है। इसके छिलके भी निकाल लिए हैं। अगर आप चाहे तो बिना छिलके निकाले भी नारियल पाक बना सकते हैं, पर अगर छिलके निकाल देंगे तो पाक ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा और अच्छे दिखेंगे। और एक बात, मैंने पाक बनाने के लिए फ्रेश नारियल लिया है, पर अगर आपके पास खोपरा या सूखा नारियल हो तो आप उसे भी नारियल पाक बना सकते हैं। चलिए अब इसे चाकू से छोटे-छोटे पीसेस काट लेते हैं, जिससे कि जब हम नारियल को मिक्सर जार में डाल के पीसे तो वह अच्छे से बारीक पिसा जाए। ये देखिए, मैंने सारे नारियल को काट लिया है। अब नारियल को मिक्सर जार में डाल के पीस लेते हैं। ये देखिए, नारियल को इतना बारीक पीसना है। अगर आप चाहे तो नारियल को मिक्सर जार में पीसने के जगह ग्रेट भी कर सकते हैं। अब अगर मैं मेजरमेंट से बताऊं तो नारियल 250 ग्राम है। चलिए अब नारियल भुनने के लिए गैस पे कढ़ाई चढ़ा के एक चम्मच घी डालें। अब इसमें पिसा हुआ नारियल डाल के बस 2 से 3 मिनट तक भून लें। घी डाल के भूनने से नारियल के पाक का स्वाद और भी बढ़ जाता है। हम नारियल को इसीलिए भून रहे हैं क्योंकि इसे भूनने से नारियल में जो नमी है वो सूख जाएगा और भूनने से इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ जाएगी। अब आप एक बात का ध्यान रखें कि हमें नारियल को लगातार कलछी से चलाते रहना है और नारियल को 2 से 3 मिनट ही भूनना है, इससे ज़्यादा नहीं भूनना है, क्योंकि अगर आप इसे ज़्यादा भूनेंगे तो नारियल का कलर चेंज हो जाएगा। और एक बात, हमें नारियल को धीमी आंच पर ही भूनना है, क्योंकि अगर तेज़ आंच पर भूनेंगे तो नारियल जल जाएगा। चलिए, नारियल भूनते हुए 2-3 मिनट हो गए हैं। नारियल की नमी भी सूख गई है। अब गैस बंद कर देते हैं। चलिए अब हम ड्राई फ्रूट्स भून लेते हैं। ड्राई फ्रूट्स भुनने के लिए कढ़ाई में 2 चम्मच घी डालें और इसमें बारीक कटे हुए काजू, बादाम और चिरौंजी डाल के 2 मिनट तक भून लें। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट में पिस्ता और किशमिश भी ले सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स भून के डालने से नारियल पाक में एक अच्छा फ्लेवर आता है और आप नारियल पाक को काफ़ी दिनों तक स्टोर भी कर सकते हैं। देखिए, ड्राई फ्रूट्स भुना गए हैं। चलिए अब हम इसे कढ़ाई में से निकाल लेते हैं। इसके बाद चाशनी बनाने के लिए गैस पे कढ़ाई चढ़ा के 1 कप यानी कि 250 मिलीलीटर पानी डालें और आधा कप यानी कि 125 ग्राम शक्कर डालें।
अब इसे एक तार की चाशनी बनने तक गैस पे चढ़ा रहने दें। ध्यान रहे कि गैस की आंच लो टू मीडियम हो, नहीं तो अगर आप गैस की आंच तेज कर देंगे तो चाशनी का सारा पानी सूख जाएगा। ये देखिए, शक्कर पूरी तरह से घुल गई है। अब इसमें चार इलायची कूट के डालें। इलायची पाउडर डालने से पाक का स्वाद और भी बढ़ जाता है। देखिए, चाशनी बनाते हुए 10 मिनट हो गए हैं। अब चेक कर लेते हैं कि एक तार की चाशनी बनी है कि नहीं। ये देखिए, चाशनी में एक तार बन रहा है। चलिए अब इसमें भुना हुआ नारियल डाल के अच्छे से मिलाएं और लो टू मीडियम आंच पे बस 10 मिनट तक इसे पकने दें। अगर आप चाशनी को एक से ज़्यादा तार की बना लेंगे तो जब हम इसमें नारियल डाल के भूनेंगे तो चाशनी भी ज़्यादा पक जाएगी और नारियल के साथ अच्छे से मिक्स नहीं होगी। चलिए अब इसमें भुने हुए ड्राई फ्रूट्स डाल के अच्छे से मिक्स करें। देखिए, नारियल पाक का मिक्सर बनके तैयार है। अब गैस बंद कर देते हैं। इसे तैयार करने में मुझे सिर्फ 10 मिनट का टाइम लगा है और अब नारियल में बहुत अच्छी खुशबू आने लग गई है। आप भी इस janmashtami पर यह रेसिपी ट्राई करके स्वादिष्ट नारियल पाक बनाएं। चलिए अब एक प्लेट को घी लगा के ग्रीस कर दें और इसमें नारियल पाक का मिक्सर डाल दें। अब इसे ऐसे अच्छे से स्मूथ कर लें। ये देखिए, पाक का मिक्सर अच्छे से स्मूथ हो गया है। अब इसे एक घंटे के लिए फ्रीज में सेट होने को रख देते हैं, ताकि जब यह अच्छे से सेट हो जाए तब इसे चाकू से काट लें। एक घंटा हो गया है। ये देखिए, पाक का मिक्सचर सेट हो गया है। अब इसमें से चाकू से पाक काट लेते हैं। ये देखिए, कितना परफेक्ट और स्वादिष्ट नारियल पाक बना है और इसकी थिकनेस भी एकदम परफेक्ट है। स्वादिष्ट नारियल पाक बनके तैयार है।
मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।